11 जून और 12 जून का दिन तुला राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 11 जून और 12 जून के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए इन दो दिनों में किस तरह के परिवर्तन देखने को मिलेंगे, इन दो दिनों में कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या योग बनेगा, क्या नक्षत्र होंगे, इन सभी का प्रभाव आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेगा, सब कुछ जानेंगे विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। करियर कैसा होगा, शिक्षा कैसी होगी, स्वास्थ्य कैसा होगा, निजी जीवन आपका, प्रेम जीवन, आपका व्यापार, आपकी दुकानदारी, हर एक चीज। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर आप आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के ग्रहों की स्थिति, नक्षत्र, योग, इनके बारे में जान लेते हैं। अब 11 जून का जो दिन है ये कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र रहेगा जो पूरा दिन है। योग की अगर बात करूं तो प्रीति नाम का योग में सूर्य उदय होगा जो कि सुबह 10 बजे तक योग बनेगा। इसके स्वामी विष्णु भगवान होते हैं। उसके बाद आयुष्मान नाम का योग बनेगा और इसके स्वामी चंद्रदेव होते हैं। यहाँ चंद्रमा कुंभ राशि में सुबह 8 बजे तक है, उसके बाद मीन राशि में आ जाएंगे। तुला राशि के लोगों के लिए मीन राशि के चंद्रमा होंगे और सूर्य वृषभ राशि मृगशिरा नक्षत्र में। इसके अलावा सर्वार्थ सिद्धि योग भी इस दिन बनने वाला है। अब 12 जून का दिन सोमवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि, उत्तर भाद्रपद नक्षत्र और 8 बजे का आयुष्मान योग, उसके बाद सौभाग्य योग लग जाएगा जिसके स्वामी ब्रह्मदेव हैं। दोनों ही योग बहुत ही उत्तम हैं। चंद्रमा मीन राशि में विराजमान है, सूर्य वृषभ राशि मृगशिरा नक्षत्र में। अब ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर जानेंगे इन दो दिनों में कैसे परिवर्तन होंगे, क्या उपाय कर सकते हैं, क्या शुभ रंग होगा, क्या शुभ समय होगा, जिस समय में आप अगर कार्यों को करते हैं तो वो आपके सक्सेसफुली होंगे, वो आपको लाभ कराने वाले होंगे। तो पहले मैं बात करूंगी 11 जून के बारे में कि 11 जून का दिन कैसा है। अब यहाँ देखिए, एक तो आपको अपने स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान जरूर रखना होगा, क्योंकि स्वास्थ्य कई बार छोटी परेशानियां भी बड़ी, बड़े परेशानी का कारण बन जाती हैं। चंद्रमा की जो स्थिति है वो कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में प्रवेश कर जाएगी इस दिन। तो इस दिन का आपको क्या करना है, एक तो आपको ना मन में किसी तरह की बेचैनी हो सकती है, तो बस धैर्य रखना है और अपना खुद का ध्यान रखना है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है और आपका मन जो है वो काफी शांत रहेगा। शांत मन से इंसान अच्छी तरीके से सोच पाता है चीजों के बारे में।
आज आपके मन में इच्छाएं बहुत ज्यादा नहीं होंगी। कई बार होता है ना, इतनी इच्छाएं मन में हो जाती हैं कि व्यक्ति परेशान हो जाता है, आखिर कैसे उन इच्छाओं को पूरा करे। तो उतनी ज्यादा इच्छाएं नहीं होंगी, बल्कि जो छोटी छोटी समस्याएं हैं उनको हल करने की तरफ आप ज्यादा रहेंगे कि छोटी छोटी चीजों को पहले सुलझाया जाए, उन चीजों को पहले नियंत्रित किया जाए, क्योंकि वो चीजें भी समय लेती हैं और काफी कई बार टॉर्चर कर देती हैं। तो उन चीजों को आज आप ध्यान देंगे और अपनी ऐसी टेंशन्स को आज आप दूर भगाएंगे। बाकी धन संपत्ति के मामले में दिन आपका अच्छा रहेगा। आज आप कुछ मधुर संगीत का सहारा भी ले सकते हैं, यानी कि आज कुछ ऐसी चीजें आप सुन सकते हैं। आज जिन पर आप यकीन करते हैं, आज उनके बारे में उन उनसे आज आप किसी तरह की बातें कर सकते हैं। कुछ लंबे समय से आ रहे झगड़ों को सुलझाएंगे, रिश्तों को अच्छा बनाएंगे, यानी आज बहुत सी चीजों को सुधारने का दिन आप कह सकते हैं। और आपका जो ये समय है इसका आज आप बहुत अच्छे से फायदा भी उठाने वाले हैं। अगर आप सिंगल हैं तो देखिए, कई बार ऐसा होता है आप अकेले हैं, अकेले रहते हैं या फिर तो कई बार अकेलापन कई बहुत सारी दिक्कतें का दिक्कतें दे जाती है, दिक्कतों का सामना करना पड़ जाता है। और ख़ास तौर से उन दिनों में जब आपके पास करने के लिए कुछ ना हो, तो इससे छुटकारा पाने की कोशिश करें। थोड़ा समय दोस्तों के साथ बिताएं, अपने अपनों के साथ बिताएं, अच्छे दोस्त बनाएं, तो इन चीज़ों की तरफ भी आपको ध्यान देना है। बाकी व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए आज का दिन अच्छा बना हुआ है। आज आपका व्यवसाय अच्छा रहेगा। इसके अलावा आज एक ऐसी चीज़ भी हो सकती है, किसी पुरानी जमीन से आपको लाभ प्राप्त हो सकता है, धन लाभ मिल सकता है, तो वो आपको बड़ा खुश करने वाला होगा। और अगर आप कोई बिजनेस ट्रिप प्लान कर रहे हैं, बिजनेस ट्रिप के लिए आप बाहर जा रहे हैं, अपने घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेकर जरूर निकलें। आपके काम भी सफल होंगे, आपको उनसे खुशी भी मिलेगी और इसी बीच आपके जीवन साथी को भी तरक्की का कोई अच्छा बड़ा अवसर प्राप्त हो सकता है, तो उनके लिए भी अच्छा है। ऑफिस में आप अपने सभी कामों को समय से पूरा कर पाएंगे। आपकी मेहनत पर बॉस कोई अच्छी चीज आपको गिफ्ट कर सकते हैं, तो ये, ये बहुत खुशी देने वाला भी रहेगा। विवाह या सगाई के लिए शुभ दिन रहेगा। विवाह पक्का हो सकता है। अगर विवाह या रिश्ते की बात टलती आ रही थी तो आज वो तय हो सकती है। तो आज तो चीजें बहुत सी सुधरने वाली हैं। आज कह सकते हैं चीजों को सुधारने का दिन है। आपका मजबूत व्यक्तित्व होगा और आप एक मजबूत व्यक्ति भी हैं। मोबाइल या सोशल मीडिया पर कुछ लोग ज्यादा ही बिजी रह सकते हैं, लेकिन इतने बिजी ना रहें कि आप अपने कामकाज में नुकसान कर लें, इस चीज का ध्यान रखें। बाकी अगर मैं इस दिन शुभ रंग की बात करूं तो बैंगनी रंग बहुत शुभ रहेगा और दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक का समय आपके लिए बहुत ही शुभ होने वाला है।
चलिए अब 12 जून की बात कर लेते हैं। आज आपको एहसास होगा कि आपका जो ऑफिस में बिजली की चीज़ें हैं, इलेक्ट्रॉनिक जो सामान है, वो बार बार परेशान कर रहे हैं। उसके लिए आप एक चीज़ पहले से ध्यान रखें, अपने डाटा को समय समय पर सुरक्षित करते रहें। सुरक्षित रखना होगा आपको, वरना बाद में परेशानी हो सकती है। सावधानी बरत लेंगे पहले ही तो चीज़ें आप उतनी ज़्यादा परेशान देने वाली नहीं होंगी। इस समय पैतृक संपत्ति को लेकर कुछ मामले सामने आ सकते हैं और कुछ पारिवारिक परिवार के लोगों के बीच में भी इस बात को लेकर थोड़ी सी कहासुनी हो सकती है। तो समय का इंतजार करें, अच्छे से धैर्य रखें। समय चीज़ों को खुद भी ठीक करता है और आप भी मेहनत करेंगे। आज कुछ एक नई सोच बनाना आप शुरू करेंगे। अपने जीवन में कुछ चीज़ों को बदलना चाहेंगे, कुछ चीज़ों को छोड़ना चाहेंगे, कुछ चीज़ों को अपनाना चाहेंगे। तो खुद डिसीज़न आपको लेना है और इस डिसीज़न को लेने में आप काफ़ी हिम्मत भी रखेंगे, उन पर ध्यान भी देंगे, आंतरिक रूप से मजबूत भी रहेंगे। और जो लोग प्रेम की तलाश में हैं उनकी तलाश भी पूरी हो सकती है। आप अपने रिश्तों को लेकर आप काफ़ी संजीदा हैं तो अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने के बारे में भी सोच सकते हैं। स्वास्थ्य का इस दिन भी आपको ध्यान रखना होगा। अपनी सोच और व्यवहार दोनों को आप संतुलित रखेंगे तो अच्छा रहेगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखें, किसी पर भी ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा करने से आपको बचना है। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। आज आपको अपने परिवार वालों का सहयोग पूर्ण रूप से मिलेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत मधुर दिख रहा है, बहुत ही उत्तम रहेगा। और एक काम आप ज़रूर कर सकते हैं, वैसे तो आपके घर की जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं, लेकिन आपकी वाणी के ज़रिए आप अपने कामों को भी पूरा कर पाएंगे, अपने साथी का भी मन मोह पाएंगे, चीज़ों आसान कर पाएंगे। एक काम आप ज़रूर करें, क्योंकि अभी गर्मियां बहुत ज़्यादा चल रही हैं, अपनी घर की छत पर या अपनी बालकनी में जहां आप रख सकते हैं वहां चिड़ियों के लिए पानी का बर्तन रखना शुरू करें। ये बहुत ही अच्छा कार्य है, इस कार्य को आप ज़रूर करें। इससे आप बड़े अच्छा महसूस भी करेंगे और आपके काम भी आसानी से पूरे होंगे और काफ़ी खुशी भी आपको मिलेगी। बाकी शुभ रंग बैंगनी है और शुभ जो आ, समय है वो है आपका दोपहर का समय। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।